charger को रिपेयर करेंगे। ये चार्जर दोनों प्रकार के कंपोनेंट से मिलकर बना हुआ है, यानी कि एसएमडी भी है और यहाँ पर बड़े कंपोनेंट्स भी हैं। आईसी एसएमडी वाली इस्तेमाल हुई है और डायोड भी एसएमडी वाला इसमें इस्तेमाल हुआ है, बाकी अदर कैपेसिटर वगैरह बड़े वाले इसमें इस्तेमाल हुए हैं। अब यहाँ पर खराबी क्या है, इसे कैसे पता चलेगा? तो जो सबसे पहला हमारा ध्यान जाता है वो हमेशा फ्यूज पे जाना चाहिए। अगर आप मैकेनिक हैं तो फ्यूज जो है सबसे पहला ऐसा पार्ट होता है जो ख़राब होने के बाद स्पष्ट नज़र आता है, भले फ्यूज रेजिस्टेंस टाइप का हो या फिर ग्लास टाइप का। तो फ्यूज यहाँ पर जला हुआ है। फ्यूज जला है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ सर्किट में प्रॉब्लम हुई है जिसकी वजह से फ्यूज हमारा जला हुआ है। ज़्यादातर जो फ्यूज जलता है वो शॉर्टिंग की वजह से जलता है। शॉर्टिंग किस सेक्शन से ज़्यादातर बनती है? शॉर्टिंग आपकी अगर यहाँ से स्टेप बाय स्टेप चलें तो पहले डायोड से, कैपेसिटर से, उसके बाद आईसी से या फिर किसी और कंपोनेंट से जो डायोड वगैरह लगे हैं, जो चीज़ पैरेलल पे लगी हुई रहती है, ज़्यादातर उनकी वजह से शॉर्टिंग बनती है। स्टेप बाय स्टेप हम चलेंगे तो पहले हम ब्रिज रेक्टिफायर यानी कि डायोड को चेक करेंगे। एक चीज़ बताऊँ, यहाँ पर ये, यहाँ पर एक कंपोनेंट जला हुआ है। इस कंपोनेंट के बगल में डी लिखा हुआ है, यानी कि एक डायोड यहाँ पर लगी हुई थी, तो ये डायोड जली हुई है। चलिए डायोड की वैल्यू तो हम फाइंड कर लेंगे। और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस भी था जो कि यहाँ से उखड़ा हुआ है। आ, इसे ऑलरेडी रिपेयर किया जा चुका है। रिपेयर जब किया जा चुका था तो उस वक्त क्या है, यहाँ पर फ्यूज भी चेंज हुआ था, तो फ्यूज यहाँ पर जला हुआ है। तो मेरे पास ये अभी आया हुआ है तो हम अपने तरीके से इसे रिपेयर करेंगे। यहाँ पर डायोड की वैल्यू और रेजिस्टेंस की वैल्यू भी आप मैं आपको बताऊंगा। पहले हम रेक्टिफायर से चलेंगे, रेक्टिफायर को चेक करेंगे, उसके बाद हम इन दोनों कैपेसिटर को चेक करेंगे। ये दोनों कैपेसिटर पैरेलल पे लगे हुए रहते हैं, अगर एक कैपेसिटर भी आपका निकल जाए तो भी आपका काम यहाँ पर चल जाता है। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात है दो कैपेसिटर यूज़ किए हैं तो नो प्रॉब्लम। तो हम इन दोनों कैपेसिटर को भी एक बार चेक करेंगे, रेक्टिफायर को, कैपेसिटर को एंड आईसी को चेक करेंगे। आईसी को कैसे चेक करते हैं मैं आपको बेसिकली यहाँ पर मोटे मोटे तौर पे बता दूंगा। एंड यहाँ पर एक डायोड ये है, इसको भी चेक कर लेंगे। बाकी तो रेजिस्टेंस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आता। रेजिस्टेंस जो एसएमडी वाली होती है ना, जलने के बाद यहाँ पर एक काला डॉट लग जाता है, तो कोई भी रेजिस्टेंस यहाँ पर जली नहीं है, सभी रेजिस्टेंस लगभग ठीक हैं। और एक एक चीज़ और है, यहाँ पर इन दोनों कैपेसिटर्स को भी एक बार चेक कर लेंगे। और हाँ, ट्रांसफार्मर को भी चेक करूँगा, जो यहाँ पर ट्रांसफार्मर इस्तेमाल है उसे भी चेक करूँगा। तो चलिए सबसे पहले हम रेक्टिफायर से चलते हैं। मल्टीमीटर को बजर की रेंज पे ही रख के सबसे ज़्यादा कंपोनेंट्स को चेक किया जाता है, यानी कि ज़्यादातर कंपोनेंट्स हमारे बजर रेंज में ही चेक होते हैं। तो जो डायोड है, डायोड में कहीं से भी शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से देखिए, इन दोनों पॉइंट से हमारा एसी इनपुट करता है, एसी इनपुट करता है तो यहाँ से जो है हमें सबसे पहले इसी फ्यूज को चेक करेंगे। फ्यूज तो जला है लेकिन चेक करना ज़रूरी है, कोई बात नहीं। ये फ्यूज बिल्कुल यहाँ पर कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है। जब भी आपका फ्यूज कोई रेजिस्टेंस कोई चेक करते हैं तो वो वैल्यू कुछ इस तरीके से देना चाहिए। मैं आपको एक रेजिस्टेंस दिखाता हूँ, फ्यूज रेजिस्टेंस है, ये फ्यूज रेजिस्टेंस है, वो यहाँ पर इस तरीके से कुछ ना कुछ वैल्यू देगा, जितने वैल्यू का वो रहेगा वो दिखाएगा। ये 10 ओम्स का है तो यहाँ पर 10 ओम शो कर रहा है। अब एक चीज़ काफ़ी लोगों के मन में कंफ्यूज कंफ्यूजन रहता है सबसे ज़्यादा इसी चीज़ को लेकर, तो बोलते क्या सर फ्यूज रेजिस्टेंस को चेक करने पर बीप मार रहा है, क्या वो ख़राब होगा? दोस्तों ये बीप मारना मतलब ख़राब नहीं होता है, बीप मारना ये कंटिन्यू बजर होता है, ये रेजिस्टेंस की वैल्यू शो करता है। जो आपका फ्यूज रेजिस्टेंस होगा ये रेजिस्टेंस की वैल्यू शो करेगा। जो मल्टीमीटर होता है लगभग 30 ओम्स तक, 30 या 35-40 ओम्स तक वो कंटिन्यूटी बीप मारता है। तो रेजिस्टेंस आपका ये 10 ओम्स का है, वहाँ पे वैल्यू लिखी हुई भी आपने देखनी है। ये नहीं कि आपने वहाँ पर रेजिस्टेंस शॉर्ट है करके मान लिया। रेजिस्टेंस कभी भी शॉर्ट नहीं होता, या तो बिल्कुल डेड हो जाता है या तो ख़राब हो जाता है। तो इसकी वैल्यू अगर कम है तो वहाँ पर बीप तभी शो करता है, मतलब बीप तभी देता है, वैल्यू कम होती है। तो ये 10 ओम्स का है, तो इसी तरीके से जो रेजिस्टेंस यहाँ पर लगी है वो भी लगभग 10-20 ओम्स की होती है। तो चलिए रेजिस्टेंस यहाँ पर ख़राब है। अब हम चलते हैं आगे डायोड पे, रेक्टिफायर जिसमें लगा हुआ। इसमें इनपुट की पिन पे सबसे पहले हम चेक करेंगे। तो ये इनपुट की पिन है, देखिए इनपुट की पिन है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले चेक करेंगे, कोई भी शॉर्टिंग नहीं बन रही है। 675 यहाँ पर दिखा रहा है और यहाँ पर कितना शो कर रहा है, यहाँ पर ठीक है। अब इन दोनों में चेक करेंगे, यहाँ से आउटपुट यानी कि जो प्लस माइनस निकल रही है हमारी रेक्टिफाई होके, उसमें 670 करीब दिखा रहा है और इसमें कितना दिखा रहा है, इसमें ठीक है, और क्रॉस में ठीक है, क्रॉस में भी कोई भी आप यहाँ पर शॉर्टिंग वॉर्टिंग हमें नहीं मिल रही है। अब हम यहाँ पर कैपेसिटर को भी चेक करेंगे। कैपेसिटर की दो लेग ये है आपकी और इस कैपेसिटर की दो लेग ये है, तो कैपेसिटर भी अगर चेक कर लेंगे, ठीक है, कैपेसिटर कोई शॉर्टिंग नहीं है, ठीक है, कैपेसिटर भी ठीक है। अब हम एक बार यहाँ पर इस डायोड को भी चेक कर लेंगे, ठीक है, कोई भी यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं आ रही है। इस कैपेसिटर को भी चेक कर लेंगे, एसएमडी वाले को, इसमें भी कोई शॉर्टिंग नहीं है। एक बार तसल्ली के लिए हम यहाँ पर इसको और इसको भी चेक कर लेंगे, इसको और इसको, दोनों जो हमारे कैपेसिटर लगे हुए हैं उनको भी चेक करेंगे। ये भी कैपेसिटर ही है तो ये भी ठीक ही है, और ये इसको भी चेक कर लेंगे, ये भी ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूं, ये कैपेसिटर कोई भी वैल्यू नहीं देता है, लेकिन ये जो वैल्यू दे रहा है ना, ये यहाँ पर किसी और कंपोनेंट्स की वजह से दे रहा है। अगर ये कंपोनेंट ये वैल्यू देता है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये ख़राब है, ये किसी और कंपोनेंट की वजह से वैल्यू देता है, इसलिए इस चीज़ पे आप ज़्यादा माइंड मत कीजिए। बस शॉर्टिंग इस तरीके से देता है तो आप एक इस पे ध्यान दीजिए। अगर एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पर इसको चेक किया, अगर इस तरीके से शॉर्टिंग दे रहा है तो इस कैपेसिटर को निकाल के चेक करना है। अगर निकाल के भी शॉर्टिंग इस पॉइंट पे आ रही है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ आगे गड़बड़ है। अब हम आईसी को चेक करेंगे। आईसी की जो ये वाली लेग है ये आपकी कैपेसिटर के नेगेटिव से कनेक्टेड है। ये देखिए कैपेसिटर का जो नेगेटिव है उससे ये लेग कनेक्टेड रहती है। आईसी की नेगेटिव ये लेग होती है और ये पॉजिटिव वाली होती है। तो यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव में कोई भी आपस में इस तरीके से शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, इसके साथ यहाँ पर ये भी ठीक है। और ये वाली आपकी नेगेटिव से कनेक्टेड होती है, इसमें अपने आप वैल्यू आती है, बाकी इसमें सही है। आईसी में यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं है। जो मेन शॉर्टिंग होती है वो यहाँ पर प्लस माइनस में नहीं आनी चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, इसमें नहीं है। अब यहाँ पर जो जो हमें रिप्लेस करना है, यानी कि सबसे पहले हमें फ्यूज रेजिस्टेंस रिप्लेस करना है दस ओम्स का, और यहाँ पर हमें एक डायोड लगानी है और यहाँ पर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस यहाँ पर 201 नंबर की लगेगी, अगर 201 नंबर की नहीं है तो 200 ओम्स की आप लगा सकते हैं, 200 ओम्स की यहाँ पर लगा सकते हैं। और जो यहाँ पर यहाँ पर ये जो डायोड है वो उसका भी आपको नंबर बता देता हूँ, ए सेवन ए सेवन नंबर की आप, आप डायोड इस्तेमाल कर सकते हैं, ए सेवन। अगर वो नहीं है तो फोर डबल जीरो सेवन भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ए सेवन अगर है तो एस एम डी में ए सेवन यहाँ पर इस्तेमाल कीजिएगा। तो ये काम करने से पहले एक बार ट्रांसफार्मर को भी चेक करके आपको दिखा देता हूँ। ये ट्रांसफार्मर है और इसका जो आ, ये सेक्शन है, ये प्राइमरी सेक्शन है और ये सेकेंडरी सेक्शन है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इसके जस्ट नीचे जो पॉइंट्स दिख रहे हैं ना, ये सेकेंडरी सेक्शन, सेकेंडरी सेक्शन में दो पॉइंट इसके हैं और प्राइमरी में इसमें चार पॉइंट है, वन टू थ्री फोर। तो चारों में से जो दो लेग होंगी, दो दो लेग के पेयर होंगे, दो लेग में कंटिन्यूटी और दो लेग में कंटिन्यूटी इस तरीके से मिलेगी। आपको दिखा दूँगा अगर सही होगा तो इस तरीके से और इस तरीके से, इसके इसके साथ किसी और में कंटिन्यूटी नहीं आएगी। देखिए वैल्यू को छोड़ दीजिए, बस कंटिन्यूटी नहीं आएगी। देखिए इसके साथ ही आएगी, एक मिनट, इसके साथ ही आएगी, इसमें अदर में नहीं आएगी कंटिन्यूटी। और इसके साथ में देखिए अदर में नहीं आएगी, सिर्फ उसी के साथ आएगी। तो यहाँ पर इन दोनों लेग के इसके और इसके, इसके और इसके आपस में जो है अंदर कॉइल कनेक्टेड होती है। तो दो फीडबैक की होती है, दो मेन यहाँ पर वाइंडिंग्स में की होती है। और आउटपुट में देखेंगे, देखिए इस तरीके से यहाँ पर आपको बीप सुनाई देगी। काफ़ी लोग बोलते हैं शॉर्ट हो रखा है, नहीं दोस्तों ये शॉर्ट नहीं होता, असल में यहाँ पर अंदर कॉइल होती है ट्रांसफार्मर के, तो वही आपस में एक सिरा यहाँ से घूमते हुए दूसरे पे निकलता है, इसलिए यहाँ पर कंटिन्यूटी सुनाई देती है। जब ये ट्रांसफार्मर एक्टिवेट होता है तो यहाँ पर फिर वोल्टेज आने लगता है। तो इस तरीके से ट्रांसफार्मर वर्क करता है। इस पर डिटेल एक वीडियो में बना चुका हूँ, उसको ज़रूर देख लेना। तो यहाँ पर भी क्लीन कर लेता हूँ, मुझे लगता है कि पहले रिपेयर हुआ है। तो अब हमने ट्रांसफार्मर चेक कर लिया है। एक बार आपको फिर से मैं दोहरा दूँ, काफ़ी लोगों को यहाँ पर कैपेसिटर और आईसी पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा होगा, मतलब चेक करने पे कैपेसिटर जब भी आप चेक करते हैं ना तो वहाँ पर कंटिन्यूटी नहीं आना चाहिए और कैपेसिटर पे वोल्टेज स्टेबल नहीं होना चाहिए। कल परसों एक वीडियो मैंने कैपेसिटर बनाया, उसको वीडियो को ज़रूर देख लेना, तब आप कैपेसिटर को चेक करना सही से सीख जाओगे। कोई सा भी कैपेसिटर हो उसे चेक करना सीख जाओगे। तो उस वीडियो को ज़रूर मैं आपको बोलूँगा कि यार देख लेना एक बार। अब मैं यहाँ पर मैं कंपोनेंट्स को लगाता हूँ, यानी कि जो जो हमारे यहाँ पर मिसिंग है, ए सेवन नंबर की डायोड और 200 जो इसकी वैल्यू है उस 200 वैल्यू का या 200 ओम्स का रेजिस्टेंस हमें डालना है। ये कंपोनेंट्स आएंगे कहाँ से? देखिए मेरे पास एक ख़राब charger है तो इसमें आईसी फूकी हुई है, देख सकते हैं आईसी फूकी हुई है इसकी, इसमें अंदर जली हुई आईसी, तो इसके अदर कंपोनेंट्स बिल्कुल सही हैं। तो सेम charger तो नहीं है, अलग-अलग charger है यहाँ पर। तो इसी से मैं उन कंपोनेंट्स को मैनेज करूँगा और यहाँ पर डालूंगा। बाकी आपको मैंने बता दिया है, अगर आपके पास एसएमडी डायोड नहीं है तो I N four double zero seven number के डायोड और रेजिस्टेंस का वैल्यू बता दिया 200 ओम्स की। बड़ी वाली रेजिस्टेंस भी यूज कर सकते हैं 200 ओम्स की, छोटी नहीं है तो। अब डायोड लगनी कैसे है, डायोड की जो पोजीशन रहेगी वो भी आपको यहाँ पर क्लियर बता दूंगा। पहले मैं यहाँ पर इन पॉइंट्स को क्लीन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर पहले मैं क्लीन कर लेता हूँ। ये देखिए डायोड जल, जली हुई थी यहाँ पर और इस तरीके से यहाँ पर ये लगी हुई है। यहाँ पर रेजिस्टेंस और यहाँ पर डायोड लगनी है। चलिए लगाते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोनों कंपोनेंट्स को मैंने यहाँ पर निकाल लिया है, रेजिस्टेंस और डायोड। पहले इसे मैं चेक करूँगा क्या ये रेजिस्टेंस और डायोड सही है। तो डायोड एक तरफ से वैल्यू देगा और एक तरफ से नहीं देगा, इस चीज़ का हमें हमेशा ध्यान रखना है। देखिए बहुत छोटी डायोड है, बहुत ही ध्यान से हमें चेक करना है। तो देखिए यहाँ से कोई भी वैल्यू नहीं दे रहा और यहाँ से वैल्यू देना चाहिए। ये देखिएगा, देखिए यहाँ पर वैल्यू दे रहा है। डायोड कभी भी ख़राब होता है तो वो बीप करके शॉर्टिंग देने लगता है। डायोड अगर ख़राब होता है तो दोनों तरफ से शॉर्टिंग देने लगता है। अब इस रेजिस्टेंस का वैल्यू हम चेक करेंगे तो देखिए ये देखिए एक सौ अठानवे दिखा रहा है, बट ये 200 का है, एक दो ओम्स का फ़र्क रह ही जाता है सभी में लगभग। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर पहले रेजिस्टेंस को लगाएंगे। रेजिस्टेंस की पोजीशन आप कैसे भी रख लीजिए, नो प्रॉब्लम। रेजिस्टेंस को आप उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हैं, ऐसे वैसे कैसे भी लगा सकते हैं, ठीक है। बट डायोड की पोजीशन आपको अभी बता दूंगा। पहले मैं रेजिस्टेंस यहाँ पर लगा लेता हूँ इस तरीके से, लेकिन लगाना मैं लगभग 200 ओम्स का ही है, थोड़ा सा ऊपर नीचे चल जाएगा, लेकिन बहुत कम वैल्यू का मत लगाइएगा। तो यहाँ पर एसएमडी मशीन का इस्तेमाल करूँगा लगाने के लिए। देखिए बहुत ही छोटी जगह है। फाइनली ये रेजिस्टेंस लग चुकी है। डायोड कैसे लगनी है देखिए, चलिए पहले मैं लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा लगनी कैसे है। तो देखिए डायोड का यहाँ पर सिंबल भी दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा इस जगह पे।
ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से आपको एरो दिख रहा होगा ना डायोड पे इस तरीके से, तो ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर लगेगा। जो आपका ये पॉइंट है ना, इसकी तरफ को आपको सिंपल आएगा और एक जो लकीर जैसी डायोड पे खींची रहती है वो इस तरफ को आएगी यहाँ पर, ये ये देखिए। तो एक बार आपको सिंबल, आपको मैं एक बार पेपर में दिखा दूंगा अभी, पहले मैं आप ढंग से यहाँ पर सिंबल देख लीजिए। और ये डायोड लगनी कैसे, अभी मैं आपको पहले इसको लगा के एक पेपर में बना के दिखा दूंगा ताकि आपको कन्फ्यूजन होगा। डायोड उल्टा लग गया तो समझ लो आपका सर्किट कुछ ना कुछ और भी ब्लास्ट भी हो सकता है या फिर कुछ ना कुछ इसमें खराबी और आ सकती है, इसलिए डायोड को ध्यान से लगाना, इस चीज़ को आपने यहाँ पर देखना। एक सेकंड में सही से इसको फिक्स कर लेता हूँ और थोड़ा सा यहाँ पर देखिए अब डायोड को फिक्स करते हैं। डायोड लग चुकी है। अब आती है हमारे रेजिस्टेंस लगाने के बाद। डायोड को एक बार ऐसे दिखा देता हूँ आपको मैंने लगाई कैसे है, ध्यान से देखें आप, ये देखिएगा ऐसी की जो ये वाली लेग है ना, यानी जो पॉजिटिव से कनेक्टेड है, वहाँ पर डायोड का हमने ये एनोड पॉइंट लगाया है और जो कैथोड पॉइंट यानी कि ये लकीर वाला एरिया है वो हमने इस तरफ को लगाया है। ठीक है, अब हमने यहाँ पर रेजिस्टेंस को चेंज करना है। एसएमडी से थोड़ा सा यहाँ पर ज़्यादा हीट हो गया तो यहाँ पर काला पड़ गया, चलिए ये चीज़ छोड़ दी। अब हम यहाँ पर रेजिस्टेंस को चेंज करेंगे जो हमारी फ्यूज वाली है, फ्यूज रेजिस्टेंस को चेंज कर लेना है और उसके बाद हम चेक करेंगे कि इसमें इसका सॉल्यूशन हुआ कि नहीं, यानी कि रिपेयर हुआ कि नहीं। चलिए फ्यूज का वैल्यू मैं आपको बता चुका हूँ, दस ओम्स की रेजिस्टेंस आप यहाँ पर लगा लीजिएगा। तो यहाँ पर सोल्डरिंग करके मैं यहाँ पर इसको फिक्स कर लेता हूँ। तो चलिए फिर फाइनली एक बार इसे चेक करते हैं। देखिए सीरीज से चेक करेंगे, देखिए सीरीज वाला अभी हाफ ग्लो हो रहा है, इसका मतलब अभी कुछ ना कुछ इसमें प्रॉब्लम है। मुझे थोड़ा सा डाउट इसके रेक्टिफायर पे लग रहा है, तो रेक्टिफायर जो इसमें इस्तेमाल हुआ है उस पर मुझे डाउट लग रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें रेक्टिफायर को चेंज कर देंगे। ये जो रेक्टिफायर है ना, इसे हम चेंज कर देंगे। तो पहले सभी मैं कैपेसिटर वगैरह सॉर्ट कर लेता हूँ। रेक्टिफायर में थोड़ा सा मुझे यहाँ पर लग रहा है कुछ ना कुछ समस्या है, तो अभी रेक्टिफायर को हम चेंज करेंगे। और इसमें कैपेसिटर भी ये गर्म हो रहे हैं, तो चलिए पहले रेक्टिफायर को ही हम चेंज कर लेते हैं। अगर रेक्टिफायर शॉर्ट रहेगा यानी कि इसमें कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आपका एक कैपेसिटर फट भी सकते हैं, क्योंकि वहाँ डायरेक्ट एसी जाने लगेगी या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो अभी रेक्टिफायर आएगा कहाँ से? रेक्टिफायर आएगा हमारे एलईडी बल्ब के अंदर रेक्टिफायर होता है ना, उस वाले को हम यहाँ पर लगा सकते हैं। तो रेक्टिफायर में क्या होता है ना, एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जहाँ से हमारा यहाँ से एसी इनपुट होता है ना, तो वहाँ पर उस साइड को आपका सिंपल वाला आएगा और दूसरी साइड को आपका प्लस माइनस लिखा हुआ है। रेक्टिफायर के ऊपर भी लगभग प्लस माइनस यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। अगर आपको दिख रहा है तो अच्छी बात है, नहीं दिख रहा है तो आपको यहाँ पर देखना होगा ध्यान से। तो रेक्टिफायर के एक तरफ को प्लस माइनस रहता है, उस प्लस माइनस को इस आउटपुट साइड यानी कि यहाँ पर रेक्टिफाई जहाँ पर होकर प्लस माइनस मिलता है ना, उस साइड को लगाना पड़ेगा। तो दोनों लेग पे आपने ध्यान रखना पड़ेगा। तो जल्दी से मैं इसका रेक्टिफायर इसमें लगा लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने रेक्टिफायर को चेंज कर लिया है और पुराना वाला रेक्टिफायर ये है। ये हाफ शॉर्ट था, फुल शॉर्ट नहीं है, हाफ शॉर्ट था, इसलिए यहाँ पर इसमें शॉर्टिंग दिखा रहा है। अभी देखिए इसमें कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। मैं चलिए आपको अभी चेक करता हूँ। उससे पहले मैं आपको ये डायोड का भी बता दूँ, इस वाले डायोड का जो आईसी के जस्ट यहाँ पर लगा हुआ है, तो उस डायोड का जो सिंबल है कुछ इस तरीके से डायोड का सिंबल दिया हुआ है। देखिए इस तरीके से दिया हुआ है। तो डायोड आपका जो इस पोजीशन में लगेगा, देखिए ये जो डायोड है इस पोजीशन में लगेगा। अगर आप इसमें I N four double zero seven डाल रहे हैं तो सिल्वर पट्टी आपकी इस तरीके से आएगी। अगर इसमें आप एस एम डी डायोड डाल रहे हैं, एस एम डी डायोड डाल रहे हैं तो वहाँ पर एक, एक इस तरीके से उसमें निशान लगे हुए रहते हैं, वो इस तरफ को आ जाएंगे। बिल्कुल यही पोजीशन इसमें रहेगी। तो आप ध्यान से देखेंगे एस एम डी डायोड के ऊपर एक दो लाइन यहाँ पर बनी हुई रहती हैं। तो देखिए ए सेवन इसका मैंने कोड बता दिया, नहीं है तो फोर डबल जीरो सेवन डाल दो बड़ी वाले डायोड का। बाकी रेजिस्टेंस इसमें 200 ओम्स की इसमें आपने डालनी है। तो ये सब हमने यहाँ पर कंफर्म कर लिया है। अब आपको इसको चेक करवा देता हूँ। देखिए ये हमारा सीरीज बल्ब है, यह है सीरीज बल्ब। अब इसको टेस्ट करते हैं तो देखिए कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों यहाँ पर इस चार्जर का वोल्टेज मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए इस चार्जर में 3.3 वोल्ट करीब आ रहा है। आ, अभी कंफर्म नहीं है कि ये मोबाइल का ही चार्जर है या फिर किसी और चीज़ का है। तो एक बार मैं इसको पहले इस तरीके, अभी माइनस में दिखा रहा है, प्लस में दिखाएगा। देखिए 3.3 वोल्ट इसने दिखाया है। अभी कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि बिल्कुल भी ये किसका चार्जर है। अभी मैं कस्टमर से पता करूंगा, क्योंकि काफ़ी चार्जर मैंने ऐसे भी देखे हैं जो 3.3 वोल्ट आउटपुट करते हैं, जो मोबाइल पे नहीं लगते हैं, जो ट्रिमर पे हैं या फिर किसी और चीज़ पे लगते हैं, नॉर्मल चीज़ों में लगते हैं। रिसेंटली एक वीडियो मैंने और भी बनाया ऐसे चार्जर पर जिसमें 3.3 वोल्ट आउटपुट निकल रहा था, तब जाके कंफर्म हुआ कि वो चार्जर ट्रिमर का है। तो यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर अभी मुझे कंफर्म नहीं हो पा रही है। अगर यहाँ पर देखिए अगर ये मोबाइल का charger निकला तो इसमें जो 3.3 वोल्ट का जो प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कि 5 वोल्ट जो नहीं बन रहा है, वो उस वो कैसे सॉल्व होगा, वो भी मैं आपको क्लियर कर दूँ। यहाँ पर आउटपुट में एक कैपेसिटर लगा हुआ है लगभग हज़ार माइक्रोफैरेड का और 10 या 16 वोल्ट का होगा। तो इस कैपेसिटर को एक बार चेंज कर लेना है, चेंज कर लेना है और यहाँ पर मेन कैपेसिटर को भी चेंज कर लेना है, इन दोनों कैपेसिटर को भी चेंज कर लेना है। अगर इन कैपेसिटर को चेंज करने के बाद वोल्टेज आपकी 3.3 से ऊपर नहीं बढ़ रही है तो आपने फिर लास्ट में करना क्या होगा, इस आईसी का जो है आपको चेंज करना होगा। तो आईसी की ही वजह से ट्रांसफार्मर को एक्यूरेट वोल्टेज फीडबैक नहीं मिलता है और ट्रांसफार्मर को एक्यूरेट वोल्टेज नहीं मिलेगा तो आउटपुट में भी वोल्टेज ज़्यादा नहीं दे पाता है। तो इसलिए कभी-कभी आईसी का भी ये फॉल्ट निकल जाता है। लेकिन अभी मैं ये नहीं कहूँगा कि ये फॉल्ट आपका charger का ही है, क्योंकि कभी-कभी मैंने आपको बता दिया कि charger 3.3 वोल्ट के भी आते हैं। अभी मैं जब तक कंफर्म नहीं हो पाएगा तब तक इसमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं करूँगा। तो फिलहाल इसमें मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से इसको रिपेयर किया जा सकता है। मैंने इसमें कुछ चीज़ें चेंज करी, जैसे कि ये रेजिस्टेंस है, ये डायोड है और एक फ्यूज है और, और चेंज किया था इसमें, हाँ रेक्टिफायर, जो कि मैंने एक एलईडी बल्ब से इसमें लगाया हुआ था। तो सब कुछ चीज़ें मैंने चेक करी तो लास्ट में charger बंद तो गया है, लेकिन कंफर्म करना ये बाकी है कि है किस चीज़ का। बाकी मैंने आपको बता दिया वोल्टेज से रिलेटेड अगर, अगर ये मोबाइल का charger निकलता है तो इसमें 5 वोल्ट क्यों नहीं बन रहा है, मैंने आपको बता दिया। दो कैपेसिटर और एक आईसी, इनका प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने के लिए मिलता है। अगर ये 3.3 वोल्ट का ही charger होगा तो तब हमारा ये काम सक्सेसफुल हो चुका है। बाकी जब तक कस्टमर ये नहीं बताएगा कि ये charger किस चीज़ का है तब तक मैं अभी तक कंफर्म नहीं हूँ। अगर वो बोलता है मोबाइल का charger है तो फिर मैं आपको इसका दूसरा पार्ट दे दूंगा जिसमें आपको 5 वोल्ट आउटपुट करवा के दिखाऊंगा। वेट कीजिए उस पार्ट का, अगर ये charger मोबाइल का निकलता है तो। बाकी तो मैंने रिपेयर करना बता ही दिया है, इसमें कुछ ज़्यादा इसमें झाड़ नहीं है। मैं टोटल आपको एक बार एक पूरी लाइन में बता दूं तो कभी भी जो प्रॉब्लम आता है आपका, काफ़ी लोग बोलते हैं सर नॉर्मल charger, और मैंने इन नॉर्मल चार्जर्स को रिपेयर करना तो बहुत अच्छी तरीके से आपको सिखाया है। इनमें ट्रांजिस्टर वगैरह होते हैं, जो आईसी वाले होते हैं ना, तो उसमें एसएमडी आईसी लगी होती है, बाकी इसी आईसी का सबसे बड़ा खेल होता है, आईसी का सबसे बड़ा इसमें रोल होता है। बाकी इसमें कुछ भी नहीं है, बाकी इसमें कैपेसिटर हैं, ये नॉर्मल कंपोनेंट से इन्हें चेक करना आपको आना चाहिए। अगर नहीं आता तो उसका वीडियो मैंने प्रोवाइड किया है, सब कुछ चेक करना सीख लो। कोई मुश्किल काम नहीं किसी भी charger को रिपेयर करना, बहुत ही आसान काम है, सबसे सरल काम होता है charger को रिपेयर करना, जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में दिखा दिया है। तो एक लाइक आपकी तरफ से होना चाहिए और प्यारा सा कमेंट दीजिए। अगर ये मोबाइल का charger निकलता है तो उसका दूसरा पार्ट जरूर आएगा आप लोगों के लिए। तब तक के लिए thank you so much.